नमस्कार मित्रों, आप सभी का Crack Exam Online के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। मित्रों, अगर आप LDC, PTI, REET, CT, FCI, forest guard अन्य किसी भी राजस्थान लेवल के एग्जाम की कोई तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। आज की इस वीडियो में हम मूमल के क्वेश्चन करने वाले हैं, मूमल की बुक से क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि हमारे मेवाड़ से संबंधित क्वेश्चन रहने वाले हैं। अगर आपने मेवाड़ के जो शॉर्ट नोट हमने बनाए थे वो अगर नहीं देखे हैं, उस पर वीडियो है वो पहले जाकर देखिए, फिर आप ये क्वेश्चन अटैम्प्ट कीजिए। प्रीवियस ईयर ये क्वेश्चन है और आपको पता चलेगा कि कितने क्वेश्चन आपके यहाँ से पूछे जा रहे हैं, कितने क्वेश्चन हमारे उस शॉर्ट नोट से आ रहे हैं। लगभग ये इसके अंदर हंड्रेड क्वेश्चन हम करने वाले हैं मित्रों। हंड्रेड क्वेश्चन इस वीडियो के अंदर करेंगे और उसमें से आप ये देखोगे कि 95 के आसपास क्वेश्चन हमारे उस शॉर्ट नोट से आ रहे हैं। मात्र वन घंटे का वीडियो है, उससे ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। मात्र वन घंटे का वीडियो है, एक बार आप जरूर देखिए, फिर आप ये अनुमान लगाइए कि आपको वीडियो देखना चाहिए या नहीं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से राजपूत सरदार हल्दी घाटी के युद्ध में राणा प्रताप के पक्ष में लड़े थे? कौन कौन पक्ष में लड़े थे? राम सिंह तंवर, राम शाह जिनको कहते हैं, बीदा झाला या झाला बीदा बोल दो, एक ही बात है, रावत कृष्णदास चुंडावत, ये तो थे, लेकिन माधो सिंह कछुआ नहीं था मित्रों। तो एक चार मैंने आपको बताया थे, चार थे, तो चौथा कौन था? पुंजा भील मित्रों, पुंजा भील था मित्रों। चौथा व्यक्ति कौन था? पुंजा भील था। तो इस हिसाब से एक दो तीन सही रहेगा। एक दो तीन हमारा मैच कर रहा है चार नंबर के साथ। इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर। एक दो तीन यहाँ पर बिल्कुल सही रहने वाला है, ये इसमें शामिल नहीं था। ये मूमल के जो मूमल की ये बुक से प्रश्न हमने उठाए हैं और आपको वीडियो कैसा लगे हमें कमेंट कर कर जरूर बताएं। मूमल की बुक से ये क्वेश्चन उठाए हैं यार, आप देखोगे कि कितने क्वेश्चन हमारे उस वीडियो से कवर हो रहे हैं। और मूमल की बुक में ये प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन है मित्रों, प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन है, ये किसी ना किसी एग्जाम में आए हैं। हंड्रेड क्वेश्चन जो हम कर रहे हैं किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, बार बार पूछे जाते हैं। आप एक बार देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जान देखते हैं। उस व्यक्ति का नाम बताइए जो कि अभिनव भरताचार्य के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? अभिनव भरताचार्य। ये मतलब किसकी उपाधि थी आपको बताना है यहाँ पर। किसकी उपाधि थी मित्रों? महाराणा कुंभा की उपाधि थी अभिनव भरताचार्य। किसकी थी? अभिनव भरताचार्य। राणा रासो, और क्या थी? राणा रासो थी। और भी होगी, याद होगी आपको, हिंदू सुल्तान, हिंदू सुल्तान थी। इसके अलावा चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आप पीटीआई अन्य कोई आगामी एग्जाम आपका आ रहा है आ रहा है तो उसके लिए तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण वीडियो रहेगा। चित्तौड़गढ़ विजय स्तंभ के बारे में निम्न तथ्यों को आपको पढ़ना है और बताना है। यह प्रसिद्ध है कि उसे महाराणा कुंभा ने बनवाया था, ये बात बिल्कुल ठीक है। इसकी कुल ग्यारह मंजिलें मित्रों नहीं, नौ मंजिलें हैं। इसमें जेता की मूर्ति उत्कीर्ण है, ये बात भी सही है। मतलब दो तो बिल्कुल नहीं आएगा। ये अगर इतना पता होता ना कि ग्यारह मंजिलें नहीं है, नौ है, तो भी क्वेश्चन हो रहा है। देखो इसमें दो आ रहा है, इसमें दो आ रहा है, इसमें दो आ रहा है, तो ये ऑप्शन तो अपने आप ही कट हो रहे हैं। बचा एक, एक नंबर ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राणा सांगा के द्वारा लड़ी गई लड़ाइयों का सही कालक्रम होगा? अपने को कालक्रम बताना है, कौन सा कालक्रम सही रहने वाला है राणा सांगा के द्वारा लड़ी गई। तो मित्रों पहले राणा सांगा लड़ता है खातौली की लड़ाई, दो नंबर आएगा, फिर लड़ता है गागरोन की लड़ाई, फिर लड़ता है बयाना की लड़ाई। दो तीन एक, दो तीन एक, यानी कि चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा। कैसे? खातौली की लड़ाई लड़ता है मित्रों ये पंद्रह सौ सत्रह में, पंद्रह सौ सत्रह में ये लड़ता है उन्नीस में, और ये वाली होती है पंद्रह सौ सत्ताईस में। हो गया कालक्रम। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आल मूमल की बुक है राजस्थान ऑल exam review, उससे ये क्वेश्चन उठाए हैं हमने। ऑल exam review book है, उससे क्वेश्चन उठाए हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। आपको वीडियो कैसा लगे हमें कमेंट करके बताइए। अगर आपने मेवाड़ के शॉर्ट नोट वाली वीडियो नहीं देखी है तो पहले वो देखिए, फिर आप खुद ही जान जाएंगे कि कितने क्वेश्चन सिर्फ एक घंटे की वीडियो से हम कवर कर पा रहे हैं। बिल्कुल पूरा टॉपिक हमने रिवाइज कर लिया था, एक बार ज़रूर जाकर देखें, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सर मित्रों एक तो यहाँ पे आप राइट कीजिए सत्रह सौ चौरासी लिखा हुआ है, सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी आएगा। में आहूत हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता हुई थी। हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता कब हुई थी और अध्यक्षता की थी किसने की थी? सत्रह सौ चौंतीस में होता है, यहाँ पे चौरासी ये गलत प्रिंट हुआ होगा। जगत सिंह ने की थी मित्रों। अध्यक्षता किसने की थी? जगत सिंह ने की थी मित्रों, ध्यान रखेंगे। मारवाड़ से निष्कासन के बाद दुर्गादास राठौड़ को मेवाड़ राज्य में क्या पद दिया गया था? हकीम। दो नंबर ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट रहेगा। राणा कुंभा की हत्या हुई थी, राणा कुंभा की हत्या हुई थी मित्रों कुंभलगढ़ में। कुंभा की हत्या कहाँ पर होती है? कुंभलगढ़ के अंदर होती है। उनके बेटा बेटा जो होता है उदा के द्वारा। महाराणा प्रताप की मृत्यु के पश्चात निम्न में से कौन सा राजपूत मेवाड़ का शासक बना? मैं मैंने आपको कल और परसों जो जितने वीडियो में पढ़ा है उसमें मैंने आपको बताया थी प्रताप के बेटे का नाम बताया था अमर सिंह। तो शासक राजा कौन बनेगा अगला? अमर सिंह बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नौ नंबर क्वेश्चन में हम आ चुके हैं। हल्दी घाटी के युद्ध को निम्न में से किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा है? आपको बताना है किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा है मित्रों। किसने कहा है? अबुल फजल ने। अबुल फजल ने क्या कहा है? खमनोर का युद्ध कहा है। खमनोर का युद्ध कहा है। बदायूं ने क्या कहा है? बदायूं ने कहा है गोगुंदा का। गोगुंदा का कहा है बदायूं ने। कर्नल टोड ने कहा है मेवाड़ की थर्मोपोली। मैं आपको फिर रिवाइज करवा रहा हूं, जाके देखिए वीडियो, पता चल जाएगा आपको कितने क्वेश्चन हम कवर कर पा रहे हैं। राजस्थानी वास्तुकला का जनक किसे माना जाता है? वास्तुकला का जनक पूछा गया है तो राणा कुंभा। राणा कुंभा को वास्तुकला का जनक माना जाता है। हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को। कब? पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया। अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था मित्रों।
अब नेक्स्ट देखते हैं, बारह नंबर क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं। जैन विद्वान जो महाराणा कुंभा के दरबार में थे, जैन विद्वान का नाम बताना है, तो उसके लिए राइट रहेगा मुनि जैन जिनसेन सूरी। जिनसेन सूरी एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर राइट रहेगा। सन पंद्रह सौ छिहत्तर के युद्ध के बाद अकबर ने उदयपुर का प्रशासन किसे सौंपा था? प्रशासन किसे सौंपा था? आमेर के जगन्नाथ कछवाहा को। आमेर के जगन्नाथ कछवाहा को सौंपा था। आप मानसिंह मत कराना, मानसिंह को नहीं दिया। मानसिंह का तो दरबार में आना बंद कर दिया था, क्योंकि ये प्रताप को अधीनता स्वीकार नहीं करवा पाए थे, इस कारण से दरबार में आना बंद करवा दिया, तो उनको तो देंगे नहीं, तो आमेर के जगन्नाथ कछवाहा को, ये आप जरूर ध्यान रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सन चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में मेवाड़ मालवा युद्ध का तात्कालीन कारण आपसे पूछा गया है। मेवाड़ मालवा का युद्ध होता है जिसका तात्कालीन कारण पूछा गया है, जिसके बाद चौदह सौ सैंतीस ईस्वी के बाद जिसे हम सांगानेर सारंगपुर का युद्ध कहते हैं, सारंगपुर का युद्ध होता है मित्रों ये। और इस युद्ध के बाद कुंभा क्या करता है, कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाता है। ये बात हो गई। मालवा का महपा पंवार को मेवाड़ को सौंपने से इनकार करने, ये महपा पंवार कौन है? तो मित्रों इनके साथ था चाचा मेरा और महपा पंवार थे, जिन्होंने मोकल की हत्या की थी। अपने पिता के हत्यारों को नहीं सौंपने के कारण ये युद्ध होता है, आपको ध्यान होगा। इसके बाद नेक्स्ट है, निम्न युद्धों को ध्यान में रखकर उनके सही कालक्रम को बताइए। मित्रों जितने भी हम क्वेश्चन कर रहे हैं हंड्रेड के आसपास क्वेश्चन, हंड्रेड प्लस मानिए आप, प्रत्येक पर्सन किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया है, किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया है। पेपर से पहले मैं आपको ये कहना चाहूँगा, एक बार वीडियो को जरूर देखिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के आधार पर देख लीजिए, बहुत अच्छा वीडियो आपके लिए ये रहने वाला है, मील का पत्थर साबित होगा। और आप फिर चाहें तो हमारे शॉर्ट नोट वाला भी वीडियो देख सकते हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि कितने क्वेश्चन उस एक घंटे की वीडियो से कवर हम कर पा रहे हैं। हल्दी घाटी का युद्ध, खानवा का युद्ध और तराइन का दूसरा युद्ध, इनको कालक्रम के अनुसार लगाना है। तो मित्रों पहले कौन सा आएगा? तराइन का युद्ध आएगा तीन नंबर पे। ये होता कब है? ग्यारह सौ इक्यानवे या ग्यारह सौ बानवे ईस्वी, दो, दो बार हुआ था ना, तो वो हो गया। उसके बाद होगा खानवा का युद्ध, दो नंबर पे ये आ जाएगा, एक नंबर पे आ जाएगी हल्दी घाटी। इनका टाइम पीरियड आपको बता दिया, बार बार बताने से कोई फायदा है नहीं। चित्तौड़ का विजय स्तंभ किन के द्वारा बनवाया गया था? चित्तौड़ का विजय स्तंभ किसके द्वारा? राणा कुंभा के द्वारा। अब वन लाइनर क्वेश्चन है मित्रों, ये एमसीक्यूज थे, अब वन लाइनर क्वेश्चन इसके अंदर ये रहने वाले नेक्स्ट सारे वन लाइनर ही क्वेश्चन है। किस मुगल शासक ने चित्तौड़ विजय के उपरांत मेवाड़ में सिक्का एलची चलाया? कल मैंने आपको बताया था किसने, अकबर ने चलाया है मित्रों। उदयपुर स्थित एकलिंग जी मंदिर का निर्माण किस महाराणा के समय हुआ था? बप्पा रावल के समय निर्माण हुआ था। मित्रों मैंने आपको बताया था एकलिंग जी मंदिर की चार दीवारी का निर्माण कौन करवाता है? मोकल इसके परकोटे का चार दीवारी का निर्माण करवाता है। मंदिर किसने बनवाया? तो बप्पा रावल ने बनवाया। महाराणा सांगा के मृत शरीर का दाह संस्कार किस स्थान पर किया गया? सांगा का मांडलगढ़ भीलवाड़ा। मांडलगढ़ भीलवाड़ा छतरी पूछ ले, ये वही बातें होगी। मांडलगढ़ भीलवाड़ा, सिर्फ क्वेश्चन आपको घुमा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरा और बादल ने किसकी रक्षा की थी? गोरा और बादल ने मित्रों रानी पद्मिनी की रक्षा की थी। गोरा और बादल ने किसकी रक्षा की थी? तो रानी पद्मिनी की रक्षा की थी। मेवाड़ के किस महाराणा के शासनकाल में मेवाड़ महाराणाओं के साथ सती होने की अंतिम घटना का विवरण मिलता है? स्वरूप सिंह। ये स्वरूप सिंह से आपको कुछ और भी बात याद आनी चाहिए। स्वरूप सिंह वही है जिसने कीर्ति स्तंभ, कीर्ति स्तंभ का ऊपर की मंजिल का पुनर्निर्माण करवाया था। नौवीं मंजिल टूट गई थी, उसका पुनर्निर्माण कौन करवाता है? स्वरूप सिंह करवाता है। नौ मंजिल के विशाल कीर्ति स्तंभ को राणा कुंभा ने अपने किस उपासना को समर्पित किया है? कौन से भगवान को समर्पित किया था मित्रों? विष्णु को। अगर आपको कीर्ति स्तंभ के नाम पता होना तो भी आप पता लगा सकते हो। इसको गरुड़ ध्वज कहते हैं, विष्णु ध्वज कहते हैं, तो उससे आप इसका अनुमान लगा सकते हो। निम्नलिखित शासकों में से किसने भीलों को अपनी सैन्य व्यवस्था में उच्च स्थानों पर नियुक्त किया? भीलों को किसने किया? तो मित्रों याद होगा पुंजा भील किन की सेना में था? प्रताप की। तो इसके लिए राइट आंसर क्या होगा? महाराणा प्रताप राइट आंसर रहने वाला है। महाराणा प्रताप इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है कि भीलों को सैन्य व्यवस्था में किसने शामिल किया था? तो राणा प्रताप ने। महाराणा प्रताप बोल दो, राणा प्रताप बोल दो, वही बात है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रताप के शांतिपूर्वक अधीनता स्वीकार कराने के लिए अकबर ने अंतिम शिष्टमंडल, यानी कि मैंने आपको बताया जे एम बी टी याद आना चाहिए आपको, किसके नेतृत्व में भेजा गया था? जे एम बी टी याद आना चाहिए, जलाल खां कोरची और टी से टोडरमल। इस प्रकार से आप याद करोगे तो हो जाएगा। दो पे मानसिंह आता है, भगवंत दास, जलाल खां कोरची, मानसिंह, भगवंत दास, टोडरमल, हो गया। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्रम याद होना चाहिए। अंतिम बार कौन आ रहा है? टी पे टोडरमल, उससे भी आप अंदाजा लगा सकते हो, क्वेश्चन आसान हो जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। खातौली के विजय में निम्नलिखित में से कथन असत्य आपको बताना है। कौन सा कथन इनमें से असत्य रहने वाला है? कौन सा कथन असत्य रहने वाला है मित्रों? यह युद्ध सांगा एवं इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ, ये बात बिल्कुल ठीक है। सांगा और इब्राहिम लोदी के मध्य होता है। इस युद्ध में सांगा ने इब्राहिम लोदी के पुत्र को बंदी बना लिया, ये भी यहाँ पर बात सही है। महाराणा सांगा इस युद्ध में लंगड़ा हो गए थे, हाँ उन्होंने अपना एक हाथ एक पैर गंवा दिया था, ये भी बात सही है। खातौली मेवाड़ और मारवाड़ सीमा पर स्थित सामरिक महत्व का स्थल नहीं है, सामरिक महत्व का स्थल नहीं है। मेवाड़ मारवाड़ की सीमा सोजत पाली है मित्रों, ध्यान रखेंगे, सोजत पाली, ये भी आप ध्यान रखेंगे। तेरह सौ तीन में चित्तौड़ के युद्ध के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ का नाम क्या किया होगा? खिजराबाद। आपको ध्यान है क्या किया है? खिजराबाद किया है। खैराबाद कहाँ का नाम किया था? खैराबाद कहाँ का नाम किया है? एक बार आप कमेंट करके बताइए, खैराबाद कहाँ का नाम किया है, आप हमें कमेंट करके बताइए। आपका ये क्वेश्चन है, खैराबाद बताना है कि कहाँ का नाम खैराबाद किया था। अलाउद्दीन खिलजी और मेवाड़ वासियों के बीच चित्तौड़ की घेराबंदी किस वर्ष हुई? अब वही बात हो गई, चाहे आक्रमण पूछ ले चाहे घेराबंदी पूछ ले, तेरह सौ तीन ईस्वी आ जाएगा। तेरह सौ तीन ईस्वी में की। चित्तौड़ का तीसरा साका कब हुआ? तीसरा साका चित्तौड़ का पंद्रह सौ सड़सठ में होता है मित्रों, पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ आता है ये, तो बिल्कुल राइट है, सड़सठ ईस्वी आ जाएगा यहाँ पर। दूसरा कब होता है? पंद्रह सौ चौंतीस पैंतीस में होता है।
आप है ना ऐसे कंपेरेटिव स्टडी, एक पॉइंट आया तीसरा कब हुआ, तो पहले दोनों तीनों आपको याद हो जाने चाहिए भी ये ये जब हुए हैं। इन इस प्रकार अगर आप इनको पढ़ोगे तो आपके कोई भी क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा कवर होने के चांस रहेंगे मित्रों। मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह को बचाकर अपने पुत्र की बलि देने वाली स्वाभाविक स्वामी भक्त धाई माँ कौन थी? पन्ना धाय। कल भी बताया था मैंने, उदय सिंह को बचाया था कुंभलगढ़ में, आशा देवपुरा के पास लेकर गए थे। कहाँ लेकर गए? आशा देवपुरा के पास। हम कहाँ जाएंगे? जहाँ आस होगी वहीं पे तो जाएंगे ना, तो आशा देवपुरा के पास लेकर जाते हैं और अपने बेटे चंदन का बलिदान देते हैं। ये अपने बेटे चंदन, उदय सिंह के जगह चंदन का बलिदान दे देते हैं। महाराणा कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ संगीत राज कितने कोषों में विभक्त है मित्रों? याद रहना चाहिए, पांच कोषों में है। पांचों के नाम आपको पता होने चाहिए। पाठ्य रत्न कोश, गीत रत्न कोश, नृत्य रत्न कोश, वाद्य रत्न कोश, रस रत्न कोश। पाठ्य, गीत, नृत्य, वाद्य, रस जरूर ध्यान रखेंगे। एक दो बार इसको आप रिवाइज कीजिए, रिपीट कीजिए तो ये याद हो जाएगा। एक दो बार आपको रिपीट रिवाइज करना ही पड़ेगा इसको। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ महाराणा कुंभा की रचना नहीं है? महाराणा कुंभा की रचना नहीं है। रसिक प्रिया है, सुधा प्रबंध है, नृत्य रत्न कोश है, बिल्कुल है। कलानिधि नहीं है मित्रों, कलानिधि नहीं है। ये रसिक प्रिया मैंने कल आपको बताया था। गीत गोविंद, गीत गोविंद पुस्तक है, गीत गोविंद पुस्तक है किसकी है? जयदेव की। जयदेव की पुस्तक गीत गोविंद पर टीका लिखी गई थी कुंभा के द्वारा रसिक प्रिया नाम से। कलानिधि मंडन, मंडन के बेटे की है मित्रों, मंडन के बेटे के द्वारा रचित है कलानिधि। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चंपानेर की संधि किन राज्यों के बीच में हुई थी? चंपानेर की संधि मालवा व गुजरात के मध्य होती है चौदह सौ छप्पन ईस्वी में, और इसके बाद चौदह सौ सत्तावन ईस्वी में बदनौर का युद्ध होता है। मैंने आपको ये पॉइंट बता दिया था। इस संधि में कुतुबुद्दीन शाह सुल्तान, गुजरात वाले कुतुबुद्दीन शाह होते हैं, और महमूद खिलजी फर्स्ट सेकंड मित्रों, महमूद खिलजी होता है यहाँ पे, महमूद खिलजी और कुतुबुद्दीन शाह, ये आप जरूर ध्यान रखोगे यहाँ पर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में उदयपुर शहर के संस्थापक के रूप में इतिहास में किसे श्रेय दिया जाता है? उदयपुर शहर का संस्थापक आपसे पूछा गया है, महाराणा उदय सिंह, पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में। अब आपको जितनी भी स्थापना है याद आनी चाहिए। ग्यारह सौ तेरह ईस्वी में अजमेर की स्थापना होती है, ग्यारह सौ तेरह ईस्वी में अजमेर की होती है। चौदह सौ उनसठ में कब? चौदह सौ उनसठ में जोधपुर की स्थापना होती है। चौदह सौ अठासी में बीकानेर की होती है मित्रों। चौदह सौ अठासी में बीकानेर, चौदह सौ उनसठ में जोधपुर, ग्यारह सौ तेरह में अजमेर, पंद्रह सौ उनसठ में उदयपुर की स्थापना होती है। ध्यान होगा आपको कौन कौन किसकी स्थापना करते हैं। मैंने आपको एक बार रिवाइज करा दिया, रिपीट कीजिए, चेक कर लीजिए।
अब हम नेक्स्ट देखते हैं महाराणा प्रताप कालीन मेवाड़ की अंतिम राजधानी। अंतिम राजधानी पूछा है, मैंने आपको बताया था अंतिम समय में चौदह सौ पिचासी के बाद चावंड को अपनी राजधानी बनाते हैं, आपको ध्यान आ रहा होगा इस चीज़ का। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? राज्याभिषेक प्रताप का मैंने आपको बताया था, प्रथम बार राज्याभिषेक कहाँ होता है प्रताप का? गोगुंदा में राइट आंसर रहेगा। गोगुंदा में अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर के दिन होली का दिन था मित्रों। कब होता है? होली के दिन होता है ये राज्याभिषेक। मैंने आपको बताया था अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को गोगुंदा में पहली बार राज्याभिषेक होता है और विधिवत राज्याभिषेक कुंभलगढ़ किले के अंदर करते हैं, जिसमें चंद्रसेन मारवाड़ से आया था। अकबर के चित्तौड़ आक्रमण पर, चित्तौड़ पर जब आक्रमण करता है पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ के समय, वहां का शासक कौन था? शासक पूछा गया मित्रों, उदय सिंह। कौन था शासक? उदय सिंह आ जाएगा। कर्नल जेम्स टोड ने किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा है? तो दिवेर के युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा है। किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा है? दिवेर के युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा है। निम्नलिखित संगीत ग्रंथों में से कौन सा ग्रंथ कुंभाकृत नहीं, कुंभाकृत है मित्रों? ये ध्यान रखने वाली बात है, कुंभाकृत है नहीं, ऐसा क्या, क्या चीज पूछी जा रही है, है पूछा गया है तो हम ध्यान रखेंगे। तो इसके लिए रहेगा संगीत राज, संगीत मीमांसा, सुधा प्रबंध, ए बी सी तीनों ये सही रहेंगे। कलानिधि नहीं है, कलानिधि मैंने बताया था मंडन के बेटे गोविंद की पुस्तक है, मंडन के बेटे गोविंद की पुस्तक है। ये कौन था? मंडन का बेटा था मित्रों। अकबर द्वारा प्रताप के पास भेजा गया प्रथम राजदूत Jalal Khan Kurchi, J M B T. जितनी बार आए उतनी बार रिपीट करो, याद हो जाएगा। जितनी बार प्रश्न पूछा जाए ऐसा हो उतनी बार आप रिपीट करो, हो जाएगा याद आपको। एक दो बार इसको रिपीट करोगे तो हो जाएगा ये बिल्कुल। हल्दी घाटी के युद्ध में मुगलों और महाराणा प्रताप के सैनिकों के साथ दोनों पक्षों के जिन हाथियों ने बहुत वीरता दिखाई, हाथियों के नाम आपको बताने हैं, लूणा और राम प्रसाद और गजमुक्ता गजराज, ये अकबर की तरफ से हो गए, अकबर के हो गए, और ये हमारे प्रताप की तरफ से। और राम प्रसाद को तो पीर प्रसाद भी कहा जाता है, पीर प्रसाद भी कहा जाता है, आप जरूर ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। मेवाड़ के रक्षक के रूप में स्मरण किया जाता है भामाशाह को, उन्होंने मेवाड़ की रक्षा की थी। किसने तेरह सौ तीन ईस्वी में चित्तौड़ पर आक्रमण किया जिसके कारण पद्मिनी को जोहर कर अपने सतीत्व की रक्षा करनी पड़ी? किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने किया था मित्रों। चित्तौड़ का प्रथम शाखा इसी समय होता है, चित्तौड़ का प्रथम शाखा इसी समय होता है, आप ध्यान रखेंगे। तेरह सौ तीन ईस्वी में करता है कौन? अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करता है। निम्नलिखित में से अपने को सत्य कथन के बारे में, सॉरी मित्रों, असत्य कथन के बारे में बताना है। कौन से? असत्य कथन के बारे में बताना है। महाराणा राज सिंह ने अपने पूर्वजों की भांति पोषण की नीति अपनाई, बिल्कुल सही बात है ये। मुगलों के साथ सांस्कृतिक आदान प्रदान से राजस्थान को लाभ मिला है, बिल्कुल कहीं ना कहीं लाभ मिला है सांस्कृतिक उपलब्धियों के कारण, स्थापत्य कला है, चित्रकला है, इस प्रकार कुछ ना कुछ लाभ मिले हैं। मेवाड़ का संस्थापक गोयल था, बिल्कुल ये बात भी सही है। खानवा का युद्ध बाबर और सांगा के बीच पंद्रह सौ अट्ठाईस में नहीं हुआ, तो कब हुआ है? पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ है।
मैंने आपको बार बार ये कहा है, युद्ध वाला वीडियो देख लीजिए, एक में एक वीडियो में हमने लगभग सभी युद्ध कराए हैं और वो आप देख सकते हो, आपके लगभग क्वेश्चन उससे सही हो जाएंगे, लगभग क्वेश्चन सही हो जाएंगे। बीस इक्कीस युद्ध हैं, एक वीडियो में सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट में करवाए हैं, वो एक बार देख लीजिए। मेवाड़ की हमने शॉर्ट नोट की वीडियो बना रखी है, वो आप जाकर फिर ये क्वेश्चन अटैम्प्ट कीजिए, आपको पता चलेगा कि कितने क्वेश्चन हम उस शॉर्ट नोट से कंप्लीट कर पा रहे हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, हमें कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लग रहा है। किस शासक को मेवाड़ की बौद्धिक व कलात्मक उन्नति का सबसे अधिक श्रेय दिया जाता है? तो महाराणा कुंभा को दिया जाता है। सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में मुगल उत्तराधिकार संघर्ष में मेवाड़ के किस महाराणा से औरंगजेब ने सहायता प्राप्त करने का प्रयास किया? औरंगजेब ने किससे सहायता प्राप्त? राज सिंह, राज सिंह से किया था। राणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया था? बयाना के युद्ध में हराया था। बयाना की में हराया था और खानवा में हार जाते हैं मित्रों, खानवा के युद्ध में हार जाते हैं, ये भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उदय सिंह के साथ चित्तौड़ छोड़ने के पश्चात पन्ना को किस स्थान पर आश्रय, मतलब किस स्थान पर पन्ना धाई, पन्ना धाईमा जो है कहाँ चले गए थे? कुंभलगढ़ में, मैंने बता दिया, आशा देवपुरा के पास। सोलह सौ उन्यासी में मुगल सम्राट औरंगजेब तथा राणा राज सिंह के मध्य उन्नत कटुता का प्रमुख कारण क्या था? राणा राज सिंह द्वारा औरंगजेब की हिंदू विरोधी नीति का प्रतिरोध करना, हिंदू विरोधी प्रतिनीति जो औरंगजेब की थी उसका विरोध राज सिंह कर रहे थे मित्रों। उसके बाद आज का उनचास नंबर क्वेश्चन हम करने वाले हैं। चित्तौड़ का राणा रतन सिंह था। मित्रों वैसे इसमें एक मिस प्रिंटिंग है, राणा नहीं आएगा, राव रतन सिंह होगा। रा, राणा की जो, या राणा या महाराणा शाखा, राणा बोल दो महाराणा बोल दो, तो वो शाखा कहाँ से प्राप्त स्टार्ट होती है, ये मतलब टाइटल कहाँ से स्टार्ट होता है? हमीर के बाद ये टाइटल शुरू होता है। सिसोदिया शाखा बोल दो, वो बोल दो, वो हमीर के बाद होता है। तो उससे पहले राव टाइटल का उपयोग करते थे कि ना कि राणा। गुहिल वंशीय था, ये सभी को पता आपको होगा, गुहिल वंशीय था। अकबर द्वारा महाराणा प्रताप से मैत्री स्थापित करने के लिए गठित तृतीय शिष्टमंडल, अब तृतीय पूछ लिया गया आपसे कहीं ना कहीं भगवंत दास ने, ये इंपॉर्टेंट बातें हैं, ध्यान रखनी है आपको। राणा सांगा व बाबर के मध्य निर्णायक युद्ध हुआ। निर्णायक जो युद्ध हुआ वो पंद्रह सौ सत्ताईस में हुआ। पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में निर्णायक युद्ध हुआ राणा सांगा और बाबर के मध्य। महाराणा राज सिंह का शासनकाल पूछा गया है मित्रों, मैंने आपसे कहा था जो बड़े राजा हैं उनके शासनकाल पूछे जा सकते हैं, जो बड़े राजा हैं। सोलह सौ बावन ईस्वी से सोलह सौ अस्सी ईस्वी के तक रहा है। वह कौन सा मेवाड़ का मशहूर शासक था जिसने अचलगढ़ के किले की मरम्मत करवाई थी? महाराणा कुंभा। सिरोही के किले की मरम्मत करवाते हैं, मचान दुर्ग का निर्माण करवाते हैं, भूमड़ दुर्ग का निर्माण करवाते हैं, तो आप वो चीज़ें भी ध्यान रखोगे। सिरोही। राजस्थान का कौन सा शासक मुगलों के सामने नहीं झुका था? तो मित्रों हम सभी को पता है प्रताप नहीं झुका। महाराणा कुंभा की हत्या की थी उसके बेटे उदा ने, मैंने आपको बता दिया है किसने हत्या की थी, उदा ने हत्या की थी मित्रों। चलते हैं नेक्स्ट सत्तावन नंबर क्वेश्चन में हम आज के पहुंच चुके हैं। सत्तावन नंबर, महाराणा प्रताप के तीन सूरमा सरदारों में एक मुसलमान था, एक मुसलमान था, उसका नाम आपको बताना है।
हाकिम खां सूर। कौन था एक मुसलमान? हाकिम खां सूर था मित्रों। चारों के नाम मैंने आपको बता रखे हैं, फिर एक बार आप रिवाइज कर लेना कि चार कौन कौन थे। पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ के चित्तौड़ के मुगल घेरे के दौरान राजपूत सामंतों ने दुर्ग की रक्षा करते हुए प्राण त्याग दिए थे। उनके नाम थे जयमल व पत्ता, और कौन आएगा यहाँ पे? कल्ला राठौड़, आप ध्यान रख सकते हैं साथ में। प्रश्न यही था, लेकिन मैंने आपको बताया कि कल्ला राठौड़ भी आप ध्यान रखोगे, और पत्ता की पत्नी फूल कंवर का नाम भी आपको ध्यान रखना है। फूल कंवर का नाम भी आपको ध्यान में रखना है कि फूल कंवर ने यहाँ पर जौहर का नेतृत्व किसने किया, तो पूछा जा सकता है क्वेश्चन, फूल कंवर ने किया था। कौन थी? पत्ता की पत्नी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन 59 नंबर, राणा कुंभा को किस वाद्य यंत्र में दक्षता थी? वीणा। क्वेश्चन करवाया हुआ है आपको, वीणा में दक्षता थी। हल्दी घाटी युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य क्या था? प्रताप को अधीनता स्वीकार करवाना मुख्य उद्देश्य तो यही था, प्रताप को अधीनता स्वीकार कराई जा सके। राणा रतन सिंह की रानी पद्मिनी का गोरा व बादल से कर्म से क्या संबंध था? गोरा चाचा और बादल भाई था, चाचा वह भाई थे। किस राजवंश ने सातवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी तक चित्तौड़ किले पर शासन किया? सिसोदिया। सिसोदिया पूछ ले, गुहिल आ जाए, वंश पूछा जा सकता है। ऑप्शंस में यही था, उस हिसाब से आपको बताना है। गुहिल पूछा जाए तो गुहिल भी हो सकता है, राइट आंसर इसमें रह जाएगा। किस राजपूत सरदार ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा के घायल हो जाने के बाद उनका राजचिन्ह धारण करके युद्ध जारी रखा? किसके बाद खानवा के युद्ध में राणा सांगा, झाला अज्जा, झाला अज्जा और झाला विदा, झाला विदा, विदा बोल दो, विदा बोल दो, तो उन्होंने किसमें? प्रताप के छोड़ युद्ध क्षेत्र को, जब प्रताप का घोड़ा चित्त घायल हो जाता है तो प्रताप युद्ध के बाहर चले जाते हैं, उस समय कौन नेतृत्व करता है? तो झाला विदा करता है। वो ध्यान रखेंगे, झाला अज्जा करता है सांगा के समय खानवा युद्ध में। ये कहाँ करता है? सॉरी मित्रों, हल्दी घाटी के युद्ध में करता है। हुमायूं को राखी किसने भेजी थी? कर्मावती ने। मैंने आपको क्वेश्चन बताया था, आप देख सकते हो उसी में से क्वेश्चन, लगभग क्वेश्चन आप कह सकते हो कि उसी में से लगभग 95% क्वेश्चन हमारी सिर्फ एक घंटे की वीडियो आप वो जाके देखिए, वहाँ से कवर हो रहे हैं। युद्ध भूमि में जाते समय अपने पति द्वारा निशानी मांगने पर जिसने अपना शीश काटकर भेंट कर दिया था वह थी रानी हाड़ी सहल कंवर, सलूम्बर के रतन सिंह चुंडावत की पत्नी थी मित्रों। सलूम्बर के रतन सिंह चुंडावत वहाँ के सामंत थे, उनकी पत्नी का नाम था हाड़ी रानी बोल दो, रानी सहल कंवर बोल दो, उन्हीं का नाम था। उन्होंने अपना सिर काट कर निशानी के तौर पर दे दिया था। वह मुगल इतिहासकार कौन सा था जो हल्दी घाटी के युद्ध में मौजूद था? बदायूं। बदायूं था जिसने गोगुंदा का युद्ध कहा है, बदायूं उपस्थित था। महाराणा सांगा ने जिन अफगानों को शरण दी थी वे थे महमूद लोदी व हसन खां। मेवाड़ की राजकुमारी कृष्णा कुमारी जिसके विवाह को लेकर जयपुर व जोधपुर के मध्य संघर्ष हुआ, किसकी पुत्री थी? महाराणा भीम सिंह की। मैंने आपको बताया था उनकी दो बार सगाई हुई, एक बार मारवाड़ के भीम सिंह के साथ, मैंने आपको पॉइंट बता दिए थे। भीम सिंह की पुत्री थी ये। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पद्मिनी किसकी पुत्री थी? पद्मिनी सिंहल द्वीप नरेश गंधर्वसेन की थी। किस शासक ने चंदेरी के युद्ध को जिहाद घोषित किया था और युद्ध उपरांत राजपूतों को सिरों को मीनार बनवा दी थी? बाबर ने किया था मित्रों, बाबर ने किया था। ये चंदेरी वाला युद्ध मित्रों 1528 ईस्वी में होता है। सांगा के युद्ध हारने के बाद ये अंतिम राजपूतों का एक बार और प्रयास था जिसमें सभी राजपूतों को हरा दिया जाता है और बाबर जिहाद की घोषणा कर रखी हो। महाराणा अमर सिंह व खुर्रम के मध्य संधि हुई थी। संधि की तारीख आपसे पूछी गई है 5 फरवरी 1615 ईस्वी में, 5 फरवरी 1615 ईस्वी में होती है मित्रों। खानवा में बाबर के विरुद्ध सांगा की सहायता के लिए किसके नेतृत्व में मारवाड़ी सेना भेजी गई थी? मालदेव के नेतृत्व में। निम्न पंक्ति किसके लिए प्रसिद्ध है? चुंडावत मांगे सेनानी सिर काट दियो चतरानी, सहल कंवर के लिए। हाड़ी रानी सहल कंवर के लिए ये बातें, ये जो प्रसिद्ध पंक्तियां हैं है। चुंडावत मांगे सेनानी सिर काट दे दियो छतरानी। राणा सांगा ने किस युद्ध में इब्राहिम लोदी को पराजित कर बूंदी राज्य पर अधिकार कर लिया था? खातौली। महाराणा प्रताप ने चावंड को अपनी राजधानी बनाया जो मेवाड़ की राजधानी रहा था 1615 ईस्वी तक, और बनाया कब? पंद्रह सौ पिचासी। पंद्रह सौ पिचासी से लेकर 1615 ईस्वी तक राजधानी कहाँ रहती है? चावंड रहती है मित्रों, चावंड राजधानी रहती है। पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में राणा सांगा एवं बाबर के मध्य खानवा का युद्ध किस जिले में हुआ? खानवा कहाँ पर पड़ता है आपको बताना है, भरतपुर जिले के अंदर आती है। निम्न में से कौन से राजपूत सरदार खानवा के युद्ध में बाबर के विरुद्ध राणा सांगा के पक्ष में लड़े थे, आपको बताना है। तो राजा भारमल इडर से, वीरमदेव मेड़तिया। तो एक व दो मित्रों यहाँ पर सही रहेंगे, एक व दो बिल्कुल सही रहेंगे, बीका नहीं होगा, लूणकरण नहीं होगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में देखते हैं। चित्तौड़ आक्रमण के समय अलाउद्दीन खिलजी के साथ कौन सा कवि था? अमीर खुसरो था। हरमाड़ा का युद्ध आपसे पूछा गया है। हरमाड़ा का युद्ध मैंने कल बताया था आपको, हरमाड़ा के युद्ध के बारे में जानकारी दी थी। शेरशाह के सेनायक हाजी खां और उदय सिंह के मध्य होता है। उदय सिंह इस युद्ध के अंदर हार जाता है मित्रों, उदय सिंह इस युद्ध के अंदर हार जाता है हरमाड़ा के युद्ध में। किस किले को जीतने के क्रम में अकबर को जयमल व पत्ता के प्रबल विरोध का सामना करना पड़ा था? चित्तौड़ के किले को मित्रों। जोधपुर में आर्य समाज की स्थापना किस शासक के शासनकाल में की गई? जसवंत सिंह द्वितीय के काल में। जसवंत सिंह द्वितीय के काल में आर्य समाज की स्थापना की गई थी मित्रों जोधपुर के अंदर। महाराणा प्रताप ने कितने वर्षों तक शासन किया? पंद्रह सौ बहत्तर से पंद्रह सौ सतानवे ईस्वी तक, यानी कि चौबीस। पंद्रह सौ बहत्तर से पंद्रह सौ सतानवे ईस्वी तक करते हैं तो यानी चौबीस वर्ष तक शासन करते हैं। महाराणा प्रताप के समय अकबर ने शाहबाज खां को कितनी बार मेवाड़ पर आक्रमण के लिए भेजा था? तीन बार शाहबाज खां को आक्रमण के लिए भेजा था। आप ध्यान रखेंगे पंद्रह सौ सतहत्तर, अठहत्तर, उन्यासी, ये क्रम है, कब टाइम पीरियड आपको ध्यान रखना है। महाराणा प्रताप की मृत्यु हुई थी पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में। पंद्रह सौ सतानवे ईस्वी में महाराणा प्रताप की मृत्यु होती है।
नेक्स्ट हमारे 85 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है जिसने मुगलों के विरुद्ध मेवाड़ के महाराणा प्रताप से संधि नहीं की थी? ईडर ने कर ली थी, डूंगरपुर जालोर ने कर ली थी, लेकिन जोधपुर रियासत ने नहीं की थी। पन्ना धाई ने किसके जीवन काल को बचाया था? उदय सिंह के जीवन को बचाया था। उदय सिंह के जीवन को पन्ना धाई बचाती है। आप देख सकते हो कितनी बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, कितनी बार क्वेश्चन ये रिपीट हो चुका है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा पेपर से पहले आप वही लगाइए और उनमें से आप देख पाओगे कि काफ़ी क्वेश्चन रिपीट ही होते हैं, रिपीट ही होते हैं। आप ये मान के चलो कि अगर आप प्रीवियस ईयर करते हो तो आपका 80 से 90% क्वेश्चन वहीं से आते हैं, 80 से 90% वहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, रिपीट होते हैं वो। बादशाह ने मेवाड़ के राणा को आपस के समझौते से अधीन किया था, न कि बल से। यह कथन किसका है? सर टॉमस रो को। सर टॉमस रो का है किसके लिए? प्रताप के लिए, प्रताप के लिए ये है मित्रों। राजस्थान का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? मैंने आपको बताया था, कुंवर चुंडा को कहा जाता है। राव चुंडा की बेटी होती है, राव चुंडा की बेटी कौन होती है? हंसाबाई। हंसाबाई का ब्याह किया जाता है लाखा के साथ। विवाह किसके साथ होता है? लाखा के साथ। और लाखा के साथ विवाह होने पर मोकल उनका पुत्र होता है, जिनको अगला राजा बनाया जाता है, और चुंडा ये बलिदान देकर राजा मोकल को बना देता है, तो इसलिए उनको भीष्म पितामह कहा जाता है। मेवाड़ के किस महाराणा ने मुगलों से स्वप्रथम संधि की थी? तो मित्रों अमर सिंह ने की थी। स्वप्रथम संधि किसने की थी? अमर सिंह ने की थी। उसके बाद मैंने आपको बताया था औरंगजेब के साथ कौन करता है? जय सिंह करता है। औरंगजेब के साथ संधि करता है जय सिंह, जिन्होंने जयसमंद झील, ढेबर झील का निर्माण करवाया। उसके बाद वो संधि करेंगे। 90 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, मेवाड़ के शासकों ने स्वयं को किसका दीवान माना है? एकलिंग जी, एकलिंगनाथ जी के दीवान मानते हैं। पंद्रहवीं शताब्दी में महाराणा कुंभा ने मालवा और गुजरात के मुस्लिम शासकों को पराजित करके अपनी विजय को अमर बनाने के लिए किसका निर्माण करवाया था? विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। किसका? विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं, क्या कहता है हमारा अगला क्वेश्चन। चौदह सौ उनचालीस ईस्वी में महाराणा कुंभा के काल में रणकपुर में जैन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? जैन मंदिरों का निर्माण आपसे पूछा गया है, जैन श्रेष्ठ धरणक शाह ने। धरणक शाह ने वहां पर जैन मंदिरों का निर्माण करवाया था मित्रों। आप जरूर ये बात ध्यान रखने वाले हो, ये क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, रिपीट होते रहते हैं। गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह ने चित्तौड़ किले पर किस वर्ष हमला किया था? किस वर्ष हमला किया था? 1533 ईस्वी में। आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपके इन 100 क्वेश्चंस में कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। ये 100 प्लस क्वेश्चन है और आपके कितने क्वेश्चन बिल्कुल सही हो रहे हैं, आप हमें कमेंट करके बताइए। निम्न, निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा एक सही मेल नहीं है? कौन सा एक सही मेल नहीं है आपको बताना है। राणा कुंभा गुहिल था, सही बात है। राणा सांगा गुहिल था, ठीक है। राव मालदेव राठौड़ था, सही है। राव चंद्रसेन भाटी लिख रखा है मित्रों। राव चंद्रसेन कौन था? मालदेव का ही तो बेटा था। मालदेव का क्या था? बेटा था। तो क्या आएगा? ये राठौड़ आएगा। तो ये इसने पूछा क्या है, मेल नहीं खा रहा है, तो 4 नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट है यहाँ पर हो जाएगा। 4 नंबर ऑप्शन राव चंद्रसेन भाटी कर रखा है जो कि नहीं है। राव चंद्रसेन राठौड़ आएगा। राव चंद्रसेन क्या कौन थे? राठौड़ थे। 95 नंबर क्वेश्चन देखते हैं मित्रों, 95 क्वेश्चन, 95 नंबर। 1509 ईस्वी में मेवाड़ का शासक कौन बना? 1509 ईस्वी में संग्राम सिंह। राणा सांगा बोल दो, संग्राम सिंह बोल दो, कौन बनता है? 1509 ईस्वी में बनता है। 1578 में कुंभलगढ़ किले पर आक्रमण किसने किया था? शाहबाज खान ने आक्रमण किया था मित्रों। किसने किया था? शाहबाज खान ने आक्रमण किया था। कब? 1578 ईस्वी में। 97 मेवाड़ की किस राजकुमारी को 1810 में अमीर खां पिंडारी की सलाह पर जहर दे दिया गया? अमीर खां पिंडारी, ये आप नाम जरूर ध्यान रखेंगे। अमीर खां पिंडारी के कहने पर जहर दे दिया। किसको? कृष्णा कुमारी को। कृष्णा कुमारी को जहर दे दिया। और इसके साथ इन कृष्णा कुमारी को लेकर होता है मित्रों गिंगोली का युद्ध। ध्यान रखेंगे, कृष्णा कुमारी को लेकर होता है गिंगोली का युद्ध, जरूर ध्यान रखने वाली बात यह है। निम्नलिखित क्षेत्रों में से राणा सांगा ने किन क्षेत्रों को मालवा के महमूद सेकंड से जीता था? भीलसा और रायसेन। भीलसा और रायसेन को जीता था किससे? मालवा के महमूद सेकंड से। मालवा के महमूद सेकंड से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 99 नंबर है, राणा प्रताप के किस सौतेले भाई को अकबर ने जहाजपुर की जागीर प्रदान की थी? कहाँ की? जहाजपुर की जगमाल को प्राप्त प्रदान की थी मित्रों। किसने? अकबर ने दी थी जगमाल को जहाजपुर की जागीर। हल्दीघाटी के युद्ध में महाराणा की भील सेना का कमांडर कौन था मित्रों? राणा पुंजा, पुंजा भील बोल दो, राणा पुंजा बोल दो, ये आपको ऑप्शन पे डिपेंड करता है। वैसे आएगा पुंजा भील, राणा नहीं आएगा। खानवा के युद्ध में महाराणा संग्राम सिंह की सेना में कौन शामिल नहीं था? शामिल नहीं था आपसे पूछा गया, महमूद लोदी, हसन खां मेवाती, हकीम खां सूर, मालदेव राठौड़। तो एक बात है, महमूद लोदी था, हसन खां मेवाती था, या हकीम खां सूर तो प्रताप की सेना में था ना, ये तो प्रताप की सेना में था, तो ये ये नहीं होगा। मालदेव राठौड़ भी था, तो हकीम खां सूर राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राजपूत शासक द्वारा औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह किया गया था? राज सिंह के द्वारा। महाराणा राज सिंह के द्वारा औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह किया गया था। मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के द्वारा किस राजकुमारी के साथ विवाह करने के कारण औरंगजेब उसके साथ नाराज हो गया था? चारुमती के साथ। चारुमती के साथ विवाह करने के कारण औरंगजेब नाराज हो गया था। मित्रों आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन, आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और जो चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि उनको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। खातौली का युद्ध लड़ा गया था, पूछा गया है इब्राहिम लोदी और महाराणा सांगा के बीच। इब्राहिम लोदी और महाराणा सांगा के बीच में खातौली का युद्ध लड़ा जाता है 1518 ईस्वी में, 1518 ईस्वी के अंदर। वर्तमान में ये कोटा जिले में आता है। खातौली कहाँ पर आता है वर्तमान में? कोटा जिले के अंदर आता है। मित्रों आज के लिए इतना ही, थैंक यू. आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके हमें बताएं।